आज इस वीडियो में हम देखेंगे संयुक्त परिवार। इसके पहले वीडियो वाले हम में हमने परिवार के बारे में बात की थी और आज का जो वीडियो है उसमें हम बात करते हैं संयुक्त परिवार की। तो संयुक्त परिवार जैसा कि नाम से एक स्पष्ट स्पष्ट होता है और हम भारतीय समाज की संरचना की जब एक बात करें तो भारतीय समाज की संरचना की एक विशेषता कही जा सकती है। और यह संयुक्त परिवार का प्राचीन काल से ही भारतीय समाज में एक अपना एक अलग महत्व रहा है। हिंदुओं के अलावा हम यदि अहिंदू लोगों में भी बात करें तो वहाँ भी संयुक्त परिवार पर परिवार जो था वह देखने को मिलता था। सामान्यतः संयुक्त परिवार हिंदुओं का एक लक्षण माना जाता है और वास्तव में यह भारतवर्ष में हम देखें तो सर्वत्र ही प्रचलित रहा है, क्योंकि यह हिंदुओं की भांति अनेक जहाँ तक अहिंदू समाजों में भी देखने को मिलता है। वह पारिवारिक संगठन जिसका हम यहाँ बात करते हैं या बात करते करना चाहते हैं, कुछ समुदायों में पितृसत्तात्मक है और कुछ में मातृसत्तात्मक भी हमें देखने को मिलता है। भारत में जहाँ तक सवाल है तो परिवार का शास्त्रीय स्वरूप संयुक्त परिवार रहा है। ऐसा हिंदुओं की कुछ पवित्र पुस्तकों में भी उल्लेख मिलता है। सदियों पुरानी इस भूमि पर यह स्वरूप प्रचलित रहा। भारतीयों के लिए परिवार का वही अर्थ है जो अंग्रेजी के ज्वाइंट फैमिली के रूप में। जहाँ तक नाभिक परिवार की बात है तो वर्तमान में आज हमें समाज में, भारतीय समाज में नाभिक और केंद्रीय परिवार देखने को मिल रहे हैं। लेकिन आज से हम बीस या तीस वर्ष पहले की जब बात करें तो भारतीय समाज में परिवार जो मिला करते थे वो संयुक्त परिवार हमें देखने को मिला करते थे। संयुक्त परिवार वह परिवार जिसमें तीन या तीन से अधिक पीढ़ी के सदस्य एक साथ रहते थे, एक साथ उनकी रसोई बनती थी, एक साथ उनकी सामूहिक संपत्ति रहा करती थी, एक साथ ही उनका एक पूजा स्थल था। तो इस प्रकार की विशेषताओं को लिए हुए जो परिवार हुआ करते थे और जहाँ हम कह सकते हैं एक संयुक्त परिवार की मुखिया के नेतृत्व में वो परिवार काम करता था, वह समूह काम करता था। तो ऐसे परिवारों को जहाँ कम से कम पचास, साठ, सत्तर या और अधिक लोगों का एक जो संयुक्त समूह जो हुआ करता था, वह संयुक्त परिवार के नाम से जाना जाता था। आज हम जब संयुक्त परिवार की परिभाषा की जहाँ बात करते हैं तो इसकी परिभाषा के रूप में इरावती कर्वे एक समाजशास्त्री का नाम आता है और वे संयुक्त परिवार संयुक्त परिवार को परिभाषित करते हुए कहती हैं कि संयुक्त परिवार ऐसे व्यक्तियों का समूह है जो सामान्यतः एक ही घर में रहते हैं, जो एक ही बने रसोई में भोजन करते हैं, जो संपत्ति के सम्मिलित स्वामी होते हैं, वह सामान्य पूजा में भाग लेते हैं और जो किसी न किसी प्रकार से एक दूसरे के रक्त संबंधी हैं। यानी इरावती कर्वे ने वही बात कही कि संयुक्त परिवार उस व्यक्तियों के समूह को कहते हैं, उस व्यक्तियों के संग्रह को कहते हैं जहाँ सामान्यतः एक ही घर में उनका निवास होता है, एक चार दीवारी में वे सभी सदस्य रहते हैं और एक रसोई में बने भोजन को ग्रहण करते हैं। और तथा संपत्ति की जहाँ तक बात आती है तो वहाँ संपत्ति के सभी सदस्य जो होते हैं वह सम्मिलित सभी उसके स्वामी होते हैं। और वहीं आगे उन्होंने बताया कि उनका एक सामान्य पूजा में भाग लेने का एक निश्चित स्थान होता है, जहाँ एक ही स्थान पर वो पूजा होती है और उसमें सभी लोग भाग लेते हैं। और आगे वो एक विशेषता और बताते हैं, जो एक परिवार के यानी सभी सदस्य किसी न किसी रूप में एक दूसरे के रक्त संबंधी होते हैं। तो परिवार की परिभाषा को जहाँ तक हम इरावती कर्वे की परिभाषा को देखें तो इन्होंने व्यक्तियों के समूह की बात की है, खाने की रसोई की बात की है, संपत्ति की बात की है, लेकिन इन्होंने यानी इस परिवार में कितनी पीढ़ी के लोग एक साथ निवास कर सकते हैं, ये बात इन्होंने इसका उल्लेख नहीं किया है। तो अगली परिभाषा में हम देखते हैं I P Desai के अनुसार, और I P Desai का जहाँ तक कहना है संयुक्त परिवार के बारे में, तो वे कहते हैं कि हम उस परिवार को संयुक्त परिवार कह सकते हैं जिसमें एकाकी परिवार से अधिक पीढ़ियाँ यानी तीन या अधिक पीढ़ी के सदस्य रहते हैं।
और जिसके सदस्य एक दूसरे से संपत्ति, आय और पारस्परिक अधिकारों तथा कर्तव्यों द्वारा संबद्ध होते हैं। तो यहाँ एक बार एक विशेषता हमको और जो नज़र आती है, I P Desai ने जो बताई है कि हम उस ग्रह को संयुक्त परिवार कहेंगे जिसमें एकाकी परिवार से अधिक पीढ़ियाँ अर्थात तीन या तीन से अधिक पीढ़ी के सदस्य जो रहते हैं वो एक साथ ही रहते हैं और जिसके सदस्य एक दूसरे से संपत्ति, आय और पारस्परिक अधिकारों तथा कर्तव्य कर्तव्यों द्वारा एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। यानी हर व्यक्ति का हर व्यक्ति के ऊपर वहाँ अधिकार भी है और हर व्यक्ति का एक वहाँ कर्तव्य भी है, एक उत्तरदायित्व भी है। तो ऐसा जो लोगों का जो संग्रह है, ऐसा जो लोगों का समूह है, उसको I P Desai एक संयुक्त परिवार के रूप में देखते हैं। तो इन परिभाषाओं के आधार पर यदि हम देखें और एक निष्कर्ष के रूप में, एक सारांश के रूप में, एक सार के रूप में यदि कुछ शब्दों में इसको बांधना चाहें तो हम कह सकते हैं कि संयुक्त परिवार ऐसे परिवार हैं जिनमें कई पीढ़ी के लोग एक साथ निवास करते हैं अथवा एक ही पीढ़ी के सभी भाई अपनी पत्नियों, विवाहित बच्चों तथा अन्य संबंधियों के साथ सामूहिक रूप से निवास करते हैं, जिनकी संपत्ति सामूहिक होती है। परिवार के सभी सदस्य भोजन, उत्सव, त्योहार और पूजन में सामूहिक रूप से भाग लेते हैं और परस्पर अधिकार और कर्तव्यों से बंधे होते हैं। तो ऐसा जो लोगों का जो संग्रह है, लोगों का जो समूह है, उसको हम कह सकते हैं कि वो संयुक्त परिवार है। अब हम यहाँ संयुक्त परिवार की कुछ विशेषताओं की बात करेंगे और विशेषताओं में जहाँ तक हम देखें तो इन विशेषताओं को कुछ बिंदुओं के आधार पर स्पष्ट किया है, जिसमें पहला बिंदु है कि सामान्य निवास स्थान। सामान्य निवास स्थान में तात से तात्पर्य यह है कि संयुक्त परिवार में कई छोटे छोटे परिवार हो सकते हैं और इसके सदस्य एक ही निवास स्थान पर रहते हैं, जिसे बड़ा घर या संयुक्त परिवार कहते हैं, जहाँ प्रत्येक छोटे परिवार के लिए एक या दो कमरे अलग हो सकते हैं, परंतु रसोई और पूजा आदि के लिए जब बात आती है तो एक सामान्य कमरा या सामान्य हॉल ही होता है, जहाँ सभी एक साथ मिलकर बैठकर खाना खाते हैं। कहने का तात्पर्य है, जिनका खाना जो बनता है वो एक साथ ही बनता है। और जब कभी सदस्यों की संख्या इतनी अधिक हो जाती है तो कोई भी अपने बच्चों सहित पैतृक निवास के पास ही अलग घर बनाकर रहने लग जा, लग सक लगता है, किंतु वे अपने को बड़े घर के सदस्यों से अलग नहीं समझते।
जहाँ पूजा की बात आती है, त्यौहार और उत्सवों की बात आती है तो इस प्रकार के अवसरों पर वे सभी लोग अपने पैतृक घर में ही एकत्रित होते हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि यदि बहुत बड़ा परिवार हो गया, बहुत ज़्यादा सदस्य हो गए, तो वे एक अलग अपने दो कमरे तो में रहने का प्रबंध तो कर सकते हैं, लेकिन कोई उत्सव की बात आती है, पूजा की बात आती है, त्यौहार की बात आती है, तो वे सभी लोग एक सम्मिलित रूप से इकट्ठे रहकर ही उन उत्सवों का लुत्फ़ उठाते हैं। दूसरी विशेषता के रूप में सामान्य रसोई की बात आती है, जैसा कि हमने पहले भी बताया था कि संयुक्त परिवार के जो सभी सदस्य हैं, एक ही रसोई घर में बना भोजन ग्रहण करते हैं। जहाँ कर्ता या अन्य बड़े पुरुष, जहाँ पत्नी अन्य स्त्रियों की रसोई के कार्यों की देखभाल करती हैं, ऐसे परिवारों में भोजन करने की भी कुछ कह सकते हैं, कुछ प्रथाएँ होती हैं जो बच्चों के समाजीकरण में योग देती हैं। किस अवसर पर क्या भोजन बनेगा, इसका निर्धारण भी परिवार की वयोवृद्ध महिलाएँ करती हैं। तो एक तरीके से जहाँ सामान्य रसोई की जहाँ बात है, एक जगह खाना बनेगा, भले ही लोग कितने हैं, भले ही थोड़ा अलग अवश्य रहते हों, लेकिन जहाँ रसोई की जहाँ तक बात आती है तो एक रसोई में बना खाना ही वो ग्रहण करते हैं। और जिसमें किस मौके पर, किस अवसर पर क्या खाना बनेगा, किस प्रकार का भोजन पकेगा, इसका जो निर्धारण करने वाली जो होती हैं, उस परिवार की वयोवृद्ध जो महिलाएँ जो होती हैं, वो डिसाइड करती हैं, वो निश्चित करती हैं, जिससे एक बच्चों में इसका या अगली पीढ़ी में एक समाजीकरण का भी हम कह सकते हैं कि समाजीकरण की प्रक्रिया का भी एक विकास होता है। अगली विशेषता के रूप में सामान्य संपत्ति की बात आती है। संयुक्त परिवार के लोगों की जहाँ तक बात है, सभी सदस्यों की एक सामान्य संपत्ति होती है, जिसमें सभी पुरुष जो एक पूर्वज के वंशज होते हैं, वे सभी उसके हिस्सेदार होते हैं। जहाँ सभी सदस्य कामगार परिवार के सामान्य कोष में उस अपनी आय को इकट्ठा करते हैं तथा जन्म, विवाह और मृत्यु आदि के अवसर पर सामूहिक कोष में से भी उसका खर्च किया जाता है। और ये खर्च करने का जो कार्य करता है वह परिवार का जो सबसे बड़ा पुरुष जो होता है, जो एक तरीके से उस परिवार का मुखिया कहलाता है, इस अर्थव्यवस्था को या इस आय और व्यय के ब्यौरे को संभालता है। तो कहने का तात्पर्य है, संपत्ति जो होती है एक सामूहिक कोष में जमा होती है और उस सामूहिक कोष से ही जो संपूर्ण सदस्यों के जो खर्चे होते हैं उसके माध्यम से ही किए जाते हैं और जिसकी देख रेख जो करता है वह उस परिवार का जो वयोवृद्ध जो पुरुष जिसको मुखिया कहा जाता है वह करता है। अगले बिंदु के रूप में सामान्य पूजा या धार्मिक कर्तव्य। सामान्य पूजा से यहाँ तात्पर्य है कि संयुक्त परिवार के जितने भी सदस्य हैं उन लोगों में जो पूजा या कोई धार्मिक जो पूजा की जाती है तो वो एक साथ ही की जाती है। सभी मिलकर यानी परिवार के सदस्य एक ही स्थान पर उस पूजा को अंजाम देते हैं। जहाँ तक हिंदुओं में जैसा परमेश्वर के अनेक रूप माने गए हैं, प्रत्येक परिवार का कोई न कोई देवी देवता होता है, पितर होता है, जो उस परिवार के सदस्यों की रक्षा करते हैं ऐसा माना जाता है। हिंदुओं में धर्म एक जहाँ तक जो महत्वपूर्ण एक तथ्य है, जो जीवन की सभी महत्वपूर्ण घटनाएँ धार्मिक कार्यों से ही कह सकते हैं कि प्रारंभ की जाती हैं। धार्मिक कार्य पैतृक संपत्ति में उत्तराधिकार की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण जो होती हैं, जहाँ मृत व्यक्तियों का पिंडदान करने वाला, श्राद्ध और तर्पण करने वाला ही उसका उत्तराधिकारी होता है। तो हिंदुओं में जहाँ तक बात है, अग्नि पूजा का भी विशेष महत्व होता है। वह घर की रक्षा करती है। पुत्र और संपादयानी में वेदों में अग्नि से प्रार्थना की गई है कि हे अग्नि, हमें पुत्रों से फलता फूलता घर दे। तो इस प्रकार अग्नि पूजा और पितृ पूजा परिवार को संयुक्त बनाए रखने में एक महत्वपूर्ण योग देती है। तो हम यहाँ देखते हैं कि संयुक्त परिवार में जो सामान्य पूजा वाली जो अवधारणा है वह ये है कि परिवार के जितने भी सदस्य हैं, चाहे वो सदस्य कितने ही हों, जब एक कोई धार्मिक का उत्सव का जब आयोजन होता है तो वो सब मिलजुल कर ही उसको अंजाम देते हैं। अगली विशेषता रक्त संबंधी। तो यहाँ हम ये बताएँगे कि परिवार के जो सभी सदस्य हैं परस्पर आपस में रक्त संबंधी होते हैं। और जहाँ तक इन पत्नियों की जहाँ तक बात आती है तो वे वे विवाह संबंधी होती हैं। जहाँ तक पितृसत्तात्मक परिवारों के जो संबंधों की गणना पितृपक्ष से की जाती है तो वहीं मातृसत्तात्मक परिवारों में वो जो गणना जो होती है वो मातृपक्ष से की जाती है। तो एक संयुक्त परिवार में तीन या हम कह सकते हैं कि अधिक पीढ़ी के जो लोग हैं सामूहिक रूप से निवास करते हैं। अगली विशेषता के रूप में हम कह सकते हैं कि बड़ा आकार, जैसा कि हम जानते हैं, जहाँ तीन और तीन से अधिक पीढ़ी के लोग जब एक साथ रहेंगे तो स्वाभाविक है वह उसका जो परिवार का जो आकार होगा वो बड़ा होगा, वो विशाल होगा, वहाँ सदस्यों की संख्या यानी अधिक होगी और जहाँ तक पचास साठ सत्तर सदस्यों तक इनकी संख्या पहुँच जाती है। अगली विशेषता के रूप में अधिकार एवं दायित्व। अधिकार एवं दायित्वों का जहाँ तक बात है तो संयुक्त परिवार के सदस्य हम देखते हैं कि परस्पर अधिकार और कर्तव्यों से भी एक दूसरे से जुड़े होते हैं, एक दूसरे से बंधे होते हैं। जहाँ परिवार में छोटा व्यक्ति बड़ों के प्रति अपने कर्तव्यों का कह सकते हैं कि पालन करता है तो वहाँ बड़ा अपने अधिकारों का प्रयोग करता है। बीमारी है, वृद्धावस्था है और दुर्घटना के अवसर पर जो सेवा की जाती है, जन्म, विवाह एवं मृत्यु के अवसर पर एक दूसरे को यहाँ आर्थिक सहयोग भी प्रदान किया जाता है। तो यहाँ अपने को देखने को मिलता है कि संयुक्त परिवारों में जहाँ एक तरफ अधिकारों की जहाँ बात होती है तो दूसरी तरफ वहाँ दायित्व, उत्तरदायित्व की भी बात की जाती है। जहाँ बड़ों के पास में अधिकार हैं तो वहीं छोटों का भी या बड़ों का भी हर व्यक्ति के प्रति एक उत्तरदायित्व भी होता है। अगले बिंदु के रूप में सामान्य सामाजिक कार्य, सामान्य सामाजिक कार्य से तात्पर्य यहाँ ये लिया जा सकता है कि संयुक्त परिवार में सामान्य सामाजिक कार्यों को महत्वपूर्ण माना जाता है। जहाँ सभी सामाजिक कार्यों के लिए परिवार को एक व्यक्ति माना जाता है और उसका प्रतिनिधि ही सारे परिवार की तरफ से भाग लेता है। जो अधिकांश परिवार का जो मुखिया होता है, जो सबसे वयोवृद्ध जो पुरुष जो होता है, वह भाग लेता है, चाहे वो जाति पंचायत की सभा हो, चाहे वह किसी के यहाँ विवाह या मृत्यु भोज या किसी उत्सव आदि में सम्मिलित होने वाली बात हो, तो संयुक्त परिवार का जो मुखिया है वही तय करता है, वही निश्चित करता है और उसी के द्वारा पूरे परिवार का वहाँ प्रतिनिधित्व किया जाता है। अगली विशेषताओं के रूप में है परिवार का मुखिया। तो संयुक्त परिवार में जहाँ तक हम देखते हैं कि कर्ता जो होता है उसका मुख्य स्थान होता है। जहाँ तक हिंदू समाज की बात करें तो वहाँ परिवार का जो वयोवृद्ध पुरुष जो होता है वह परिवार का मुखिया माना जाता है। वही विवाह, उत्सव, संपत्ति तथा घर के जो महत्वपूर्ण एवं बाहरी कार्यों का जो निर्धारण करने वाला होता है वह मुखिया ही होता है और जिसकी आज्ञा की आ, हम कह सकते हैं कि सभी पालना भी करते हैं। और वही एक परिवार में अनुशासन और एकता बनाए रखने का आ, कह सकते हैं कि प्रयास करता है। उसकी सत्ता की जहाँ तक बात है तो कहीं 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 परिवारों में हमको निरंकुश भी देखने को मिलती है। फिर भी वह सभी ये सदस्यों के साथ में एक प्रेम और समानता और स्नेह भरा भी व्यवहार करता है, ऐसा हमें संयुक्त परिवारों में देखने को मिलता है। क्योंकि संयुक्त परिवारों की जो संयुक्तता जो बनी रहती है वह इसके कारण ही या इसी आधार पर रहती है, जहाँ सभी सदस्यों को वो अपने साथ लेकर चलता है, चाहे वो डांट कर साथ करता हो, चाहे वो प्रेम से साथ करता हो, चाहे किसी तरीके से यानी उसको अपने साथ में लेकर चलता है, जिससे ही उस परिवार की संयुक्तता बनी रहती है। अगले बिंदु के रूप में हम देखते हैं कि यहाँ सहयोगी व्यवस्था, और सहयोग व्यवस्था में हम देखें तो संयुक्त परिवार एक पारस्परिक हम कहें कि सहयोग पर निर्भर एक समूह है।
और जहाँ इसका अभाव हमें देखने को मिलता है तो वहाँ संयुक्त परिवार का विभाजन हो जाता है। संयुक्त परिवार में एक सबके लिए और सब एक के लिए वाली जो बात है, या हम कह सकते हैं जो सिद्धांत है, वो लागू होता है। और इसी सहयोगी व्यवस्था के कारण एक संयुक्त परिवार एक लंबे समय तक अपनी जीवन यात्रा को चलाता रहता है। अगले बिंदु के रूप में सदस्यों में निश्चित संस्तरण। तो यहाँ संस्तरण से तात्पर्य यह है कि संयुक्त परिवार में जैसा कि हमको देखने को मिलता है तो यहाँ विभिन्न सदस्यों के बीच में पद और अधिकार जो प्राप्त होते हैं, इन पदों में एक संस्तरण पाया जाता है। इस संस्तरण में सर्वोच्च स्थान कर्ता अर्थात मुखिया का होता है और उसके बाद कर्ता की पत्नी, फिर क्रमशः कर्ता के भाई, कर्ता के सबसे बड़े पुत्र, छोटे पुत्र पुत्रियाँ, पत्नियाँ और अन्य सदस्यों के आगे से आगे वो पदों का जो कह सकते हैं कि जो संस्तरण है वो आगे से आगे बढ़ता रहता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि वहाँ एक संयुक्त परिवार में सदस्यों में एक निश्चित संस्करण पाया जाता है, एक निश्चित पायदान हमें देखने को मिलता है, एक निश्चित सीढ़ी वहाँ देखने को मिलती है, जहाँ हर सीढ़ी पे कोई न कोई सदस्य खड़ा हमें देखने को मिलता है। और अंत में इसकी जो विशेषता या लक्षण है वह तुलनात्मक स्थायित्व। तो तुलनात्मक स्थायित्व में हम बता सकते हैं कि संयुक्त परिवार अन्य परिवारों की तुलना में अधिक स्थायी होता है। क्यों? इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि यहाँ जो इसकी सदस्य संख्या है वो अधिक होती है। तो यहाँ कभी कभी मान लो एक दो सदस्य कभी किसी दुर्घटना के बस खत्म भी हो जाएं, फिर भी वो संयुक्त परिवार के अन्य सदस्यों के माध्यम से उसकी निरंतरता बनी रहती है। वहीं इसकी यदि हम एकाकी परिवारों की बात करें जहाँ कुछ बहुत ही निम्न सदस्य होते हैं तो वहाँ किसी आपदा से वह परिवार संपूर्ण खत्म हो सकता है। लेकिन संयुक्त परिवार की बात करें तो उसे एकाकी परिवार से जहाँ तुलना करें तो हम देखते हैं कि संयुक्त परिवार जो होता है वो तुलनात्मक रूप से एकाकी परिवारों से अधिक स्थायी या अधिक स्थायित्व लिए होता है। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।